सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Zuari Industries लिमिटेड के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के बारे में। तो चलते हैं सीधा रिजल्ट्स की तरफ। अब यहाँ पे जो सारी फिगर्स आपको देखने को मिलने वाली होने वाली है रुपीज़ इन लैक्स में, यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी मैंशनड है, बट ये मैं आपको करोड़ में बता देता हूँ। तो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी की टोटल इनकम क्या रही है इस क्वार्टर में, तो वो निकल के आती है टू फोर्टी टू करोड़ की। लास्ट क्वार्टर में टोटल इनकम थी टू एट्टी थ्री करोड़ की और लास्ट ईयर के क्वार्टर में ये टोटल इनकम थी टू सेवेंटी टू करोड़ की। तो लास्ट क्वार्टर से देखें तो यहाँ पे टोटल इनकम थोड़ी डिक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है। वहीं पे अगर हम लास्ट ईयर के क्वार्टर से देखें तो यहाँ पे भी हमें इनकम थोड़ी सी डिक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है इस क्वार्टर में। अब उसके बाद चलते देखते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंस हमें क्या देखने को मिलते हैं। तो कंपनी के जो टोटल एक्सपेंस हमें इस क्वार्टर में देखने को मिले हैं वो है टू सेवेंटी सिक्स करोड़ के। वहीं पे अगर हम लास्ट क्वार्टर के टोटल एक्सपेंस देखें तो वो थे टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन करोड़ के। तो लास्ट क्वार्टर से यहाँ पे हम देखें तो एक्सपेंस हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं। और वहीं पे लास्ट ईयर के क्वार्टर की बात करें तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड इलेवन करोड़ के टोटल एक्सपेंस थे, जो कि हमें इस क्वार्टर में थोड़े से डिक्रीज होते हुए देखने को मिले हैं। अब उसके बाद चलते देखते हैं कंपनी ने प्रॉफिट्स कितने जनरेट किए हैं। तो कंपनी का इस क्वार्टर का प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट नहीं लॉस है, वो भी थर्टी थ्री करोड़ का। लास्ट क्वार्टर में सिक्सटी थ्री करोड़ के प्रॉफिट में थे, जो कि अब डिक्रीज होकर थर्टी थ्री करोड़ के लॉस में आ चुके हैं। और लास्ट ईयर के क्वार्टर का देखें तो यहाँ पे फोर्टी सेवन करोड़ का लॉस था, जो कि अब डिक्रीज होकर रह गया थर्टी थ्री करोड़ का। तो देखा जाए तो लास्ट ईयर के क्वार्टर से यहाँ पे हमें लॉस थोड़ा सा कम होता हुआ देखने को मिल रहा है। उसके बाद चलते देखते हैं कंपनी का अर्निंग पर शेयर क्या चल रहा है। तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर लास्ट ईयर के क्वार्टर में था minus fifteen point eight five rupees का, जो कि लास्ट क्वार्टर में हो गया था twenty one point three five rupees का। और इस क्वार्टर का अगर हम अर्निंग पर शेयर देखें तो वो चल रहा है minus eleven point two rupees का। तो लास्ट ईयर के क्वार्टर से यहाँ पे अर्निंग पर शेयर इंक्रीज हुआ है, बट अगर हम लास्ट क्वार्टर से देखें तो यहाँ पे अर्निंग पर शेयर डिक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो यही थे Zuari Industries लिमिटेड के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स। अब आप लोगों के क्या ओपिनियन है इस रिजल्ट्स पे मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, और ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।